सभी सम्मानित साथियों को सादर प्रणाम। सम्मानित साथियों, मैं Naveen Tyagi, Naveen agro farm channel पे आपका स्वागत करता हूं। सम्मानित साथियों, आज मैं फिर आया हूं माँ देवकली गोट फार्म ग्राम चकरमा, जो कि पलही पट्टी से करीबन सात किलोमीटर दूर है और ये बनारस जनपद में आता है। सम्मानित साथियों, और आज मैं आपको बताऊंगा कि बकरी पालन में नमक का क्या महत्व है। सम्मानित साथियों, ये बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही अति आवश्यक और बहुत ही अच्छा वीडियो है। इसको पूरा देखिए। अगर आप बकरी पालन कर रहे हैं तो ये नमक के महत्व को समझिए, ये आपको बहुत अच्छा वीडियो, कारगर वीडियो साबित होगा। तो आइए देखते हैं। आइए राजेश पटेल जी यहाँ के ओनर हैं, वकील राजभर जी हैं, उनसे मिलते हैं, उनसे जानते हैं कि बकरी पालन में नमक का क्या महत्व है। राजेश पटेल जी, आपका हमारे चैनल Naveen Agro Farm पे पुनः स्वागत है। साथ में साथ वकील राजभर जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले राजेश पटेल जी, वकील जी का परिचय दीजिए।
सर ये हमारे गुरु हैं।
अच्छा।
जी, जब से ये होश संभाले तब से बकरियों पर ही काम करते हैं।
हाँ हाँ।
ये स्टॉल फीडिंग तो नहीं करते हैं, इनकी बकरियां चराई पे रहती हैं और बहुत ही तैयार बकरियां ये रखते हैं सर।
हम्म
ये हमारे बकरी फार्म जब हम स्टार्ट कर रहे थे तो पहली मुलाकात हमसे हमको इन्हीं से हुई थी और ये हमको बहुत बढ़िया सलाह दी है।
हम्म
आज तक ये हमारी मदद करते आ रहे हैं और इनके दुआ आशीर्वाद से आज मैं भी काफ़ी सारी जानकारियाँ इनके आशीर्वाद से ले चुका हूँ।
हम्म।
ये हमारे गुरु हैं सर। मैं बकरी फार्म का इन इन्हीं को गुरु मानता हूँ सर।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत स्वागत है वकील राजभर जी आपका। राजेश पटेल जी बताइए, जो है बकरी पालन में नमक का क्या महत्व है?
बकरी फार्म फार्म में सर नमक का उतना ही महत्व है जितना हमारे लिए भोजन का महत्व है।
अच्छा।
जी।
हम्म।
और बकरी फार्म में सर हमारे किसान भाई आ, कुछ जानकारी रखते हैं, लेकिन आ, मैं ये नहीं कहता हूँ कि जानकारी नहीं है, जानकारी है, लेकिन नमक कैसे देना चाहिए, कब कौन कौन सा नमक देना चाहिए, तो इसकी जानकारी मैं देना चाहता हूँ। हमारे किसान भाइयों को अगर कुछ लाभ हो जाएगा सर तो मैं अपने आप को धन्य समझूंगा।
जी जी जी।
बकरी फार्म में सर हम लोग चार प्रकार के नमक का प्रयोग करते हैं।
हम्म।
पहले तो जो हम लोग हम लोग जनरली अपने खाने में नमक खाते हैं, सादा नमक जिसको बोलते हैं, वो नमक इस्तेमाल करते हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
वो सर नमक दे, देने का सबसे अच्छा तरीका है कि जब आप सानी पानी करते हैं तो उसी सानी पानी पे एक आवश्यकता के मतलब स्वाद भर, उससे क्या होता है कि वो आपका जो सानी पानी है वो चटकार हो जाता है, स्वादिष्ट हो जाता है और उसमें आयोडीन होता है।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ।
सबको पता है कि बॉडी के विकास के लिए आयोडीन कितना महत्वपूर्ण है।
हाँ हाँ।
ये कि ये नमक हो गया सर।
हाँ।
दूसरा एक नमक आता है सर मीठा नमक, जिसको मीठा सोडा भी बोलते हैं।
अच्छा। हाँ हाँ।
उसको सर देने का तरीका हमारे हिसाब से, जैसे उसको सानी में अगर देते हैं सर तो उसमें थोड़ा सा वो उसमें मात्रा थोड़ा सा उसमें होता है कि भूसे का कलर वो बदल देता है। तो उसको सानी पानी में न देकर आदत आप ये पकड़ाइए कि जब हम बकरी को आप पानी पिलाते हैं उस पानी में उस नमक को घोट दीजिए।
अच्छा। हम्म।
पहले जैसे स्टार्ट कर रहे हैं सर तो ज़्यादा नमक मत डालिए, उसमें थोड़ा सा नमक, क्योंकि उस उस नमक का ये है, जैसे हम लोग पेप्सी पीते हैं, कोका कोला पीते हैं, थम्सअप पीते हैं, तो उस जिस टाइप का स्वाद हम लोगों को आता है ना, तो उसी टाइप का उस नमक का वो काम है, वो डाइजेशन सिस्टम को फिट बनाता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म। अच्छा।
यदि आप रेगुलर अपने जानवर को मीठे नमक का पानी पिलाते हैं तो आपको आ, वो देने की, लीवर टॉनिक देने की कोई आवश्यकता नहीं, जानवर आपका चपे चप खाएगा सर एकदम।
हम्म।
उसको पानी में पिलाने का आदत पकड़ा दीजिए।
ठीक है ठीक है। तो मीठा नमक को मीठा नमक ही कहते हैं क्या?
हाँ, मीठा सोडा, मीठा नमक बोलते हैं उसको, खाने वाला सोडा भी उसको बोलते हैं, बाजार में बहुत सारा नाम उसका।
अच्छा, मीठा नमक। अच्छा, वही सोडा जो होता है उसी को नमक कहते हैं।
जी जी जी, परचून की दुकान पे मिल जाता है।
अच्छा, खाने वाला सोडा।
देखेंगे कि हाँ, देखेंगे उसको पूड़ी उड़ी बनाते हैं तो पूड़ी ज़्यादा नरम हो उसमें भी डाल देते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ, तो मीठा नमक से लोग कम जानते हैं, खाने वाले सोडा से ज़्यादा ज़्यादा।
खाले वाले सोडा ज़्यादा जानते हैं सर।
हाँ हाँ।
हाँ हाँ।
और बाकी नमक?
और ये आपका काला नमक है, जिसको पत्थर तोड़ नमक भी कहते हैं सर।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ये नमक में इतना, ये ये नमक सर इतना तगड़ा होता है कि इसको, इसमें पत्थर गलाने की भी शक्ति होती है।
हाँ हाँ।
तो इसको आप कैसे देंगे, इसका भी एक तरीका है।
अच्छा। हम्म।
इसका आप परचून की दुकान से ढेला ले लीजिए, ढोका, इसको आप अपने जो फीडर है वो फीडर में रख दीजिए।
अच्छा। बड़ा नमक, पत्थर बड़ा सा।
बड़ा नमक का ढेका, हाँ, आधा किलो, एक किलो, दो किलो, चाहे जैसा आपको मिल जाए, उसमें फीडर में रख दीजिए।
हाँ हाँ।
वो बकरी उसको जब चाटना शुरू करती है तो वो उसको उतने चाटेगी जितना उसके बॉडी के लिए आवश्यक है।
हाँ। हाँ हाँ।
वो भी सर डाइजेशन के लिए एकदम फिट काम करती है।
हम्म हम्म।
ये जो मैं आपको नमक के बारे में बता रहा हूँ, ये चारों नमक का फार्म में सर बहुत, तीन, अभी एक चौथा बता रहे हैं सर, सेंधा नमक।
तीन बताएं अभी आप। हाँ। सेंधा नमक, हाँ।
जी, सेंधा नमक का क्या काम है सर?
हाँ हाँ।
सेंधा नमक सर ऐसा है कि इसमें मिनरल के सारे तत्व मिलमिले रहते हैं, एक प्रकार से संपूर्ण मिनरल कह लीजिए इसको।
अच्छा।
इस, इसका भी आप जो है ढेला ले लीजिए, उसी फीडर में डाल दीजिए,
अच्छा। तो सेंधा नमक भी कड़ा ही नमक लेना, मतलब अ, उसका वो लेना, पत्थर लेना।
ढोका ही ले लीजिए सर ना, उसको फीडर में रख दीजिए, वो जितना ज़रूरत होगा उतना बकरी उसको चाटेगी और उसके अंदर, उसके बॉडी के अंदर मिनरल चला जाएगा।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
आपको बाहर से मिनरल मिक्सचर देने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये मैं जो भी सर बताता हूँ अपने किसानों को, मैं यही चाहता हूँ कि जैसे मेरा लक्ष्य रहता है कि कोशिश ये करिए कि जीरो इन्वेस्ट पे बकरी पालिए।
अच्छा।
जैसे आप सोचिए सर कि मिनरल आते हैं बाजार का 240 250 के नीचे कोई मिनरल मार्केट में नहीं है, और ये सेंधा नमक आपका सस्ता है, काम करेगा वहीं, तो सस्ते से हम लोग अच्छाई की तरफ क्यों ना बढ़े, क्यों हम महंगाई की तरफ जाएं सर।
हाँ। हम्म। नहीं नहीं। हम्म हम्म। हम्म। सही बात है, सही बात है।
आपका जैसे लीवर लीवर टॉनिक देना है, काला नमक दे दीजिए आप, मीठा नमक दे दीजिए।
अच्छा।
इन सब चीज़ों से क्या होता है सर कि आपका बजट गिरता है कम, और जो आपका बकरे का ग्रोथ है वो हाई पैमाने का आता है।
हाँ हाँ। हाँ। बढ़िया।
कम इन्वेस्ट ज़्यादा इनकम, ये सर नमक का है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर ये जो मैं बता रहा हूँ चारों नमक, और जो मैं बता रहा हूँ इसका विधि, इस विधि से अगर आप देते हैं तो हमारे हिसाब से जो हमारा प्रयोग है सर, मैं कोई ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं यही तरीका ठीक है, मैं जो तरीका अपनाता हूँ वो तरीका मैं किसानों से शेयर करता हूँ।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म
ये तरीके से जो है बकरियाँ कोई इसी प्रकार का नखरा नहीं करती, खाने पीने में कोई प्रकार का वो नहीं होता, इनका ग्रोथ और इनका वजन अच्छा बढ़ता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जी।
तो सम्मानित साथी, देखा कि आपने देखा कि राजेश पटेल जी कैसे जो है अपने अनुभव से, अपने प्रैक्टिकल से, प्रैक्टिकल नॉलेज से हमें नई नई चीज़ें बताते रहते हैं। इस वीडियो में उन्होंने बताया कि जो सफ़ेद नमक होता है, जो हम लोग खाने में खाते हैं, वो हमें चारे में उसको खिलाना है, चाहे सूखा चारा बनाए चाहे गीला चारा बनाए, उसको चारे में मिक्स करके उसको बकरियों को खिलाना है। दूसरा बताया कि सोडा, जो खाने वाला सोडा तो होता है, उसको पानी में मिक्स करके, थोड़ा सा पानी में मिक्स करके और पानी जो पीते उसके साथ पिलाना है। और जो सेंधा नमक होता है, सेंधा नमक को और काले नमक को, उसका जो खाने का जो बर्तन होता है उसमें आप रख दीजिए, वो अपने आवश्यकता अनुसार जो है चाट लेंगी। अब इनसे जो है कई सारे सारे लाभ बताए, आप सब जान चुके हैं, सब समझ चुके हैं। तो मुझे लग रहा है कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो है और जैसा होगा आप मुझे कमेंट में लिख कर बताएं। और साथ ही साथ इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए ताकि ताकि राजेश पटेल जी को भी अच्छा लगे, और अपने मित्रों को जो नया फार्म शुरू करना चाहते हैं उनके साथ शेयर करिए। सम्मानित साथियों, आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके साथ शेयर करिए, उसके साथ साथ जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसे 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 वीडियो बार बार मिलते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार, आभार।